Hi friends, my name is B Das and you are watching CMRAAB Technology YouTube channel. आज का जो वीडियो कंटेंट है 2G टेक्नोलॉजी पे बेस्ड होगा। इससे पहले जो हमारा वीडियो था 1G टेक्नोलॉजी पे बेस्ड था, जिसके बारे में मैंने आपको डिटेल्स में बताया था। आज के वीडियो में 2G टेक्नोलॉजी के बारे में बताने वाला हूँ। 2G टेक्नोलॉजी क्या है? 2G technology wireless cellular technology की सेकेंड जनरेशन है। यहाँ पर मैं आपको एक इम्पोर्टेंट पॉइंट बताना चाहूँगा। हमने इंडिया के अंदर 1G टेक्नोलॉजी का यूज नहीं किया था, कह सकते हैं हमने 1G टेक्नोलॉजी को स्किप किया था। हमने डायरेक्टली 2G टेक्नोलॉजी का यूज किया था। जब तक 1G टेक्नोलॉजी इंडिया में आता, उससे पहले ही 2G टेक्नोलॉजी को फिनलैंड कंट्री के द्वारा डेवलप कर दिया गया था। हम कह सकते हैं हमने डायरेक्टली 2G टेक्नोलॉजी को इंडिया में यूज किया था। 2G टेक्नोलॉजी का इंट्रोड्यूस्ड ईयर 1991 था। नाइन्टीज़ का दौर कह सकते हैं हम, जिसको फिनलैंड कंट्री के द्वारा डेवलप्ड किया गया था। 2G में हमने जीएसएम टेक्नोलॉजी का यूज किया था। GSM means global system for mobile communication. साथ ही साथ डिजिटल सिग्नल का यूज किया था। ये फर्स्ट टाइम था हमने 2G में डिजिटल सिग्नल यूज किया था। इससे पहले हम एनालॉग सिग्नल यूज करते थे, जो कि हमने 1G टेक्नोलॉजी में यूज किया था। 2G टेक्नोलॉजी में एक्सेस सिस्टम की बात करें, हमने इसमें TDMA और CDMA use किया था। TDMA time division multiple access, CDMA code division multiple access. 2G technology में बात करें स्विचिंग टाइप की, इसमें टू टाइप की स्विचिंग यूज की गई थी। First one circuit switching, second one is packet switching. Circuit switching की बात करें, इसको वॉइस के लिए यूज किया गया था। अगर बात करें पैकेट स्विचिंग की, इसको डाटा एक्सेस के लिए यूज किया गया था। 2G टेक्नोलॉजी में इंटरनेट सर्विस की बात करें, नैरो बैंड को यूज किया गया था। 2G टेक्नोलॉजी में बैंडविड्थ की बात करें, बैंडविड्थ 25 मेगाहर्ट्ज़ यूज की गई थी। 2G टेक्नोलॉजी में एडवांटेज और फीचर्स की बात करें, कुछ न्यू फीचर्स को ऐड किया गया था जो काफ़ी इम्पोर्टेंट थे। जैसे कि मल्टीमीडिया फीचर्स की बात करें, इसमें एसएमएस था, एमएमएस था, जो कि फर्स्ट टाइम ऐड किया गया था।
इंटरनेट एक्सेस की फैसिलिटी दी गई थी। इसके साथ ही साथ सिम कार्ड को भी इंट्रोड्यूस्ड किया गया था। 2G में एप्लीकेशन पर नज़र डालें, इसमें voice call and short message का एप्लीकेशन दिया गया था। 2G technology में स्पीड अप टू 14.4 kbps थी। 2G technology की की हाइलाइट्स पे नज़र डालते हैं। नेटवर्क जनरेशन की बात करें, इसमें सेकंड जनरेशन का नेटवर्क यूज किया गया था। इंट्रोड्यूस्ड ईयर 1991, हम कह सकते हैं नाइन्टीज़ का दौर था। टेक्नोलॉजी की बात करें, इसमें जीएसएम टेक्नोलॉजी यूज की गई थी। साथ ही साथ डिजिटल सिग्नल को फर्स्ट टाइम यूज किया गया था। एक्सेस सिस्टम की बात करें, इसमें टीडीएमए और सीडीएमए एक्सेस सिस्टम का यूज किया गया था। TDMA means time division multiple access and CDMA means code division multiple access. Switching type की बात करें, इसमें सर्किट स्विचिंग वॉइस कॉल के लिए यूज किया गया था। पैकेट स्विचिंग डाटा एक्सेस के लिए यूज किया गया था। इंटरनेट सर्विस नैरो बैंड के माध्यम से प्रोवाइड की गई थी। बैंडविड्थ की बात करें, इसमें 25 मेगाहर्ट्ज़ की बैंडविड्थ थी। एडवांटेज और फीचर्स की बात करें, मल्टीमीडिया फीचर थे जिसमें एसएमएस और एमएमएस इंक्लूड था, साथ ही साथ इंटरनेट एक्सेस था और फर्स्ट टाइम सिम को इंट्रोड्यूस्ड किया गया था। एप्लीकेशन की बात करें, इसमें voice call and short message की एप्लीकेशन दी गई थी। स्पीड की बात करें, स्पीड 14.4 kbps थी। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। इस वीडियो कंटेंट के माध्यम से आपको कुछ ना कुछ नया सीखने को मिलेगा। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, आप मुझे अपने फीडबैक भी देते रहिएगा। साथ ही साथ आप इस वीडियो को लाइक करें, इस चैनल को I mean Samrav technology YouTube channel को सब्सक्राइब करें, शेयर करें। Thank you so much.